आज हम लोग क्या पढ़ेंगे, हम लोग आज Vectorization के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। यहाँ पे Vectorization, ठीक, Vectorization के बारे में पढ़ेंगे और पढ़ेंगे इसका नीड क्या है, ठीक है, इसे हमें क्यों यूज करना चाहिए। तो फॉर एग्जांपल हमारे पास एक कोड दे रखा है W, ठीक है। पहले हम लोग ये देख लेते हैं कि W को वेक्टर में कैसे रिप्रेजेंट करते हैं। तो ये हो गया W1, W2, W3, ठीक है। जो B होता है वो एक नंबर होता है, यहाँ पे लिख लेंगे B is a number. और x vector को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, यहाँ पे x vector x1, x2, x3, ठीक है। जनरली जो लीनियर एल्जेब्रा होता है, जो हम लोग पढ़ते हैं लीनियर एल्जेब्रा, उसमें काउंट कहाँ से स्टार्ट होती है, काउंट स्टार्ट्स फ्रॉम फ्रॉम वन, ठीक है। हम लोग काउंट करना वन से स्टार्ट करते हैं, बट इन कोड, ठीक है, यहाँ पे लिखेंगे बट इन कोड जो काउंट स्टार्ट होती है, ठीक है, काउंट स्टार्ट फ्रॉम स्टार्ट्स, ठीक है, कहाँ से होती है, जीरो से होती है। ये मैं क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि ये आगे हमें कोड में काम पड़ेगा, ठीक है। तो अगर फॉर एग्जांपल हमारे पास एक कोड दे रखा है w dot N P dot array, ठीक है, एक एरे दे रखा है यहाँ पे, ये है one point zero, two point five, ठीक है, और माइनस थ्री पॉइंट थ्री, ठीक है। ये एक हमें W के लिए दे रखा है। B एक नंबर होता है, वो डायरेक्ट ऐसे लिखेंगे हम लोग, ठीक है। और X जो होता है वो भी एक एरे ही है, तो N P dot array, M N P क्यों यूज कर रहे हैं, पहले बता रखा है, एन पी नमपाई होता है, नमपाई लाइब्रेरी, ठीक है, वो एरे में चेंज कर देता है, तो ट्वेंटी, थर्टी और यहाँ पे कंप्लीट, ठीक है। अब अब यहाँ पे इनके पोजीशन अलॉट कर देते हैं। ये होगा हमारा, क्योंकि हमारा काउंट जीरो से स्टार्ट होता है, तो ये हो जाएगा हमारा W zero, W one, W two, ठीक है। ये क्या हो जाएगा, X zero, X one, X two, ठीक है, ये एक्स टू हो गया, ये हो गया, ठीक। अब इसके बाद अगर हम लोग Vectorization का यूज ना करें, ठीक है, यहाँ पे लिखेंगे विदाउट Vectorization, ठीक है, विदाउट Vectorization, ठीक है, तो क्या होगा Vectorization. अगर हम लोग Vectorization का यूज ना करें तो हम लोग जनरली ये जो इक्वेशन होता है F W X plus B, ठीक है, इसके मदद से हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे ये हमें तीन डब्ल्यू की वैल्यू दी और एक्स की वैल्यू दी हो, तो डायरेक्ट हम क्या करेंगे एफ इज इक्वल टू, ठीक है, डब्ल्यू जीरो को एक्स जीरो से मल्टीप्लाई कर देंगे, फिर ऐसे ही करके one X one plus W two into x two plus b, ठीक है। हम लोग ऐसे सॉल्व करेंगे, ठीक है। अब अगर यहाँ पे इसे हम लोग क्या कह सकते हैं, एन, अगर एन यहाँ पे एन ग्रेटर देन टू या कुछ भी कह सकते हैं हम लोग, छोटे लेवल का एन है, ठीक है, तो हम लोग ये इक्वेशन यूज कर सकते हैं, विदाउट Vectorization हम लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। बट सपोज कि एन हमारा हंड्रेड होता, ठीक है, एन हमारा हंड्रेड होता, तो क्या हम लोग कब तक ऐसे करते रहते, one two three into into करके, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा जो रोल है Vectorization का वो क्या आ जाता है, इंपॉर्टेंस देता है, ठीक है, कि हम लोग क्या करेंगे, Vectorization का यूज करेंगे, ठीक है। अब Vectorization का यूज कैसे कर सकते हैं, देखेंगे विथ Vectorization, ठीक है, विथ Vectorization. यहाँ पे मैंने पहले ही बताया था कि जो W और X होता है वो क्या होता है, आपस में डॉट प्रोडक्ट होता है। क्या होता है, डॉट प्रोडक्ट होता है, ठीक है। तो हम लोग डायरेक्ट यहाँ पे क्या करेंगे, क्योंकि ये होगा एफ डब्ल्यू बी एक्स यहाँ पे, और ये हो गया डब्ल्यू वेक्टर एक्स वेक्टर, दोनों का डॉट प्रोडक्ट प्लस बी। तो डायरेक्ट हम लोग क्या करेंगे, ये इक्वेशन इस्तेमाल करेंगे और कोड में हम लोग क्या यूज कर देंगे, F is equal to N P NumPy का, इसका डॉट प्रोडक्ट निकालने के लिए डॉट प्रोडक्ट निकालने को कह देंगे। तो ये हो जाएगा यहाँ पे W, ये हो जाएगा x प्लस बी। तो फाइनली हमारा इस तरीके से Vectorization की मदद से हमारा ये हो जाएगा, ठीक है। सिंपल Vectorization हम लोग कब इस्तेमाल करते हैं, जब एन की वैल्यू लार्ज होती है, ठीक है। और ये क्यों होती है, जब हम मल्टीपल linear regression यूज करते हैं, ठीक है, मल्टीपल linear regression जब इस्तेमाल करते हैं तो हम लोग खासकर Vectorization का इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि एन की वैल्यू बहुत ज़्यादा हो जाती है, ठीक है, नंबर ऑफ फीचर्स भी काफ़ी होते हैं, तो इस वजह से हम लोग क्या करते हैं, Vectorization का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है।